देश अपना पिचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहा है, लेकिन ऐसे में हमारे जैसे जो यंगस्टर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा मिस इन्फॉर्मेशन है republic day के बारे में, जो कि आज इस वीडियो में हम बिल्कुल क्लियर कर देंगे और सही इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाएंगे। तो पहले मेरे साथ न्यूज़ रूम से तीन मेरे सहयोगी मौजूद हैं। एक रैपिड फायर मैं इनके साथ खेलूंगी। जो क्वेश्चंस हैं, जो सोशल मीडिया पे क्वेश्चंस वायरल होते हैं, जिनके काफ़ी ज़्यादा गलत आंसर सुनने को मिलते हैं, तो वही मैं तीन क्वेश्चंस आप लोगों से पूछूंगी और उसके बाद हम उस पर बातचीत करेंगे। तो आप लोग तुरंत ही जवाब दीजिएगा जो क्वेश्चन है। तो पहला सवाल मेरा यही है कि गणतंत्र दिवस पर झंडा कौन फहराता है, राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री?
राष्ट्रपति।
राष्ट्रपति।
बताइए।
राष्ट्रपति ही।
ठीक है। अगला सवाल मेरा ये है कि गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस, दो ये दिवस हैं, उनका सेलिब्रेशन दिल्ली में सेम जगह पर किया जाता है या अलग-अलग जगह पर होता है?
अलग अलग जगह पर अलग अलग।
अलग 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 अलग।
ठीक है। तीसरा क्वेश्चन मेरा ये है कि ध्वजारोहण यानी कि फ्लैग होइस्टिंग और झंडा फहराना यानी कि फ्लैग अनफर्लिंग, इन दोनों में कुछ फ़र्क होता है या दोनों का प्रोसीजर सेम है?
फ़र्क होता है, प्रोसीजर भी बहुत अलग है।
फ़र्क होता है। अलग है अलग है।
फ़र्क तो होता ही है।
जी, तो देखिए मेरे सहयोगी जिस तरीके से हम न्यूज़ रूम में लगातार न्यूज़ कवरेज करते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने तीनों सवाल के बिल्कुल सही जवाब दिए हैं। अब मैं अपने ऑडियंसेस के लिए बता देती हूँ कि इसके पीछे की आ, क्या सच्चाई है और क्या कहानी है। थैंक यू सो मच हमारे साथ बातचीत करने के लिए। तो जिस तरीके से पहला सवाल यही था कि कौन झंडा फहराता है गणतंत्र दिवस के दिन, तो जवाब यही है कि राष्ट्रपति, यानी कि जो देश की संविधान की जो मुख्य चेहरा है राष्ट्रपति, वो गणतंत्र दिवस के दिन झंडा फहराते हैं। दूसरा सवाल ये था कि ध्वजारोहण और झंडा फहराने में कुछ अंतर होता है या दोनों सेम बात है? जनरली लोगों को लगता है या हमारे जैसे जो यंगस्टर्स हैं आजकल उनको भी लगता है कि ये दोनों बातें सेम है, लेकिन ऐसा नहीं है, दोनों में बहुत अंतर है। गणतंत्र दिवस यानी republic day के दिन झंडा फहराया जाता है। उस दिन झंडा ऑलरेडी ऊपर बंधा होता है, उसे सिर्फ फहराया जाता है, उसे सिर्फ खोल कर पुष्प अर्पण होते हैं उसमें से और उसे फहराया जाता है। लेकिन वहीं इंडिपेंडेंस डे या फिर स्वतंत्रता दिवस की बात करें तो उस दिन जो झंडा है, जो tiranga है, उसे रस्सी से नीचे से ऊपर तक खींचा जाता है, जिसे हम ध्वजारोहण कहते हैं। और ये दोनों ही जो सेलिब्रेशंस हैं वो दिल्ली में अलग-अलग जगह पर किए जाते हैं। जिस तरीके से आप सभी ने देखा होगा कि स्वतंत्रता दिवस के दिन जो देश के प्रधानमंत्री हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, वो लाल किले की प्राचीर से देश को संबोधित करते हैं और वहीं पर से ही ध्वजारोहण किया जाता है। लेकिन वहीं अगर दूसरी तरफ हम गणतंत्र दिवस की बात करें तो republic day के दिन जो राष्ट्रपति हैं draupadimurmu हैं, वो झंडे को फहराती हैं और ये जो गणतंत्र दिवस का पूरा सेलिब्रेशन है वो राजपथ पर किया जाता है। तो ये कुछ सवाल थे जिनको लेकर आजकल जो नई जनरेशन है, यंग जनरेशन है, वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज रहती है। लेकिन मुझे लगता है कि ये वीडियो देखने के बाद आपके मन में भी अगर ऐसे कुछ सवाल होंगे वो क्लियर हो गए होंगे, क्योंकि हमारा देश है, हमारे देश का संविधान है, इतिहास है, बहुत ही मेहनत से हमने आज़ादी पाई थी, जिसके चलते हम अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। और वहीं हमारे देश का जो संविधान है वो बहुत ही मेहनत से बहुत सारे लोगों ने लिखा था, जिसको लेकर हमारा संविधान तैयार हुआ और 26 जनवरी 1950 के दिन हमें republic day के दिन हम उसको मनाते हैं और उस दिन हमारा जो संविधान है वो लिखा गया था और हमने लागू किया था। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जिनके बारे में हम आपसे बातचीत करना चाहते थे। इस वीडियो पर आपकी क्या राय है और ऐसी कौन सी और मिस इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाई जा रही है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि जो भी मिस इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच रही है हम कोशिश करेंगे कि आपको वो सही जानकारी हम आप तक पहुंचाएं।